तो दोस्तों finally इंतजार कतम हो चुका है और दिल्ली मेटो रेल कॉर्परेशन लिमिटेड ने मेंटेनर पोष्ट के रजल्ट को भी डिक्लेयर कर दिया है आप लोगों को मैंने क्लेयर किया था कि मेंटेनर पोष्ट को छोड़कर आदर पोष्ट का रजल्ट तो उन्होंने declare नहीं हुआ तो और finally आज आप लोगों के maintainer post का यानि के IT students का result भी publish हो चुका है यहाँ पर dear friend मैं बात कर रहा हूँ यदि advertisement number की बात करें DMRC upon HR upon 2019 यह आप लोगों का advertisement number है यहाँ पर आप result की बात करें post code की बात करें तो यहाँ पर देखिए 16 and 18 number पर आप लोगों को मिल जाएगा यहाँ पर RNE 16, RNE 18, RNE 16 की बात करें maintainer, electrician, regular CBT result यहाँ पर आप देख सकते हो medical examination के लिए उन्होंने सारा कुछ information दिया है and maintainer fitter के लिए यहाँ पर medical examination के लिए आप लोगों को information दिया है यह सबसे अच्छा बात है तो यहाँ पर हम थोड़ से details में discuss कर लेते हैं जिससे आप लोगों को थोड़ सा clear हो सके हम थोड़ से इसको समझ लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो दिल्ली मेटो रेल कॉर्परेशन लिमिटेड यहाँ पर आप लोगों को लोगों मिल जाता है भारत सरकार एवं N.C.T. दिल्ली सरकार का एक संयोक तोप करन है यहाँ पर यहाँ पर देखिए बात करें तो आप लोगों को एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया गया है डेट यहाँ पर दी गई एडवर्टाइजमेंट की यहाँ पर नोटिस में उनोंने क्लियर ली किया गया है कि दस्ताबेज सत्यापन और नियोकती पूर्व चिकिस्सा परिक्षा के लिए योग्य उम्मीदबारों की सूची यानि कि डारेक्टली आप लोगों को डोकुमेंट वैरिफिकेशन होगा आप लोगों का मेडिकल एग्जामिनिशन होगा देन आप लोगों को जौइनिंग मिल जाएगी तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारा कुछ पोस्ट कोड बगेरा दिया गया है यहाँ पर आप लोगों की 18 पोस्ट दिया आप लोगों को पता है दिया गया है परसंटेज में यहाँ पर मार्क्स आप लोगों को दिये गया है जर्स्ट यूर केटिगरी की बात करें 66.433 आप लोगों का कटवप है EWS केटिगरी की बात करें 65.050 एंड एक सर्विसमें यूर केटिगरी की बात करें 45.1 marks आप लोगों का cut-off है आप लोगों को clear होने चाहिए other post की कोई भी vacancies नहीं थी तो आप लोगों को मैंने clear किया था जो भी other post से ब्लॉंग करते हैं like OBC, SC, ST उन लोगों को UR category में ही form को fill करना था तो उन्होंने fill किया ही होगा definitely और वो cut-off में आते हैं तो आप लोगों का selection भी हुआ होगा तो फड़ावट से एक request है मेरी सभी students फटाक से यहाँ पर comment करके जरूर बताइएगा किस-किस का selection हुआ है जो special techno से जुड़े हुए हैं और मैंने courses भी आप लोगों को provide कराया था special techno online coaching के माध्यम से test series आप लोगों को provide कराया थी बहुत सारे question test series से same to same मेच किये थे यानि कि 50 plus question as it is मेच किये थे और coaching से काफी सारे students ने अच्छा score किया था और definitely मुझे आसा है कि 18 students में काफी सारे students special techno online coaching के definitely होंगे ये मेरा वादा है clear है तो वड़ाक से comment कर दीजेगा dear friend और यहाँ पर सारी information आप लोगों को दी गई है कि भई क्या-क्या information है हम थोड़ा सा उसके बारे में भी हम देख लेते हैं क्या आभश्यक है यहाँ पर देखिए clear बोला है क्तपद के लिए अदुसूचित पातरता मानदंडों को पूरा करने के अधीन है यानि कि यहाँ पर बोला है कि अभी आप लोगों को यहाँ पर अनंतिम है यानि कि कोई fix नहीं है आप लोगों की joining होगी because वो document verification देखेंगे आप लोगों के documents बगरा eligibility criteria को fulfill करेंगे तो definitely आप लोगों का selection यहाँ पर completely हो चुका है आवश्यक में यदि बात करें तो इन्होंने क्या बोला है कि चयाने तो उम्मीदबार को दस्तावेज, सत्यापन और नियुक्ती पूर्व चिकिस्सा परिक्षा के अगले चरण के लिए आरक्षण एवं योगिता सूची के अनुसार चरणबद रूप में बुलाया जाएगा यानि कि आपके सिप्ट में बुलाया जाएगा वो जैसा भी आप लोगों का schedule रखते हैं अलग-अलग trade का, अलग-अलग date में वो लोग बुलाते हैं जैसा की हर बार होता है जिसकी सूचना उसके पंजीकरत email ID और mobile number पर उचिस समय पर दी जाएगी जैसे ही वो date declare करते हैं आप लोगों को आपकी जो registered email ID है mobile number है उस पर आप लोगों को information दी जाएगी तो इस बात से आप वेफिकर रहेगा जैसे भी आप लोगों की date आती है medical examination date, document verification की date आती है मैं आप लोगों के लिए हूँ, कोई दिक्कत नहीं हर update को चैनल पर update करते हैं चैनल को subscribe कर लीजिएगा, bell icon को press कर लीजिएगा जिससे आप लोगों को regular update मिलती रहे तो यहाँ पर यह सारी details आप देख सकते हैं online examination की date यहाँ पर दी गई है तो इसी प्रकार सारा कुछ आप अपने electrician बाले भी यहाँ से download कर सकते हैं और अपने name को चेक कर सकते हैं बाकि other कोई भी issue है आप लोगों का तो मुझे comment करके जरूर बताइएगा क्या issue है आप लोगों का हुआ है या नहीं हुआ है so thank you so much सभी students को और आसा करता हूँ information मिल गई होगी so thanks for watching and bye bye